हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग दोस्तों? मैं हूं जोगी और आप देख रहे हैं DramaPur. दोस्तों, Hero motocorp यानी कि vida ने अपना Electric Scooter launch कर दिया है। तो क्या खास है इस Electric Scooter में और क्या है कमियां, वो सारी बातें जानेंगे इसी video में। तो video को एंड तक जरूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। मगर video शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा channel सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे instagram पे ही फॉलो कीजिए। instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
¿Qué pasa? ¿Qué? <laughs>
Mil billones de estrellas en el cielo.
तो यार vida ने अपना स्कूटर लॉन्च करने से पहले एक लाइन कही, we would rather be right than be first. अगर सीधा सा सिंपल हिंदी मीनिंग समझें तो देर आए दुरुस्त आए। तो Hero motocorp हमें बताना चाहता है कि हम भले ही देर से आए हैं लेकिन अच्छा प्रोडक्ट लेकर के आए हैं। तो देखिए दोस्तों, हीरो ने आज अपने दो प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं। जो इनका कॉन्सेप्ट है, जो इनके प्रोडक्ट का नाम है वो है vida v1। इसके अंडर दो प्रोडक्ट लॉन्च किए गए हैं। एक का नाम है vida v1 pro and एक है vida v1 plus. अगर दोनों में डिफरेंस की बात कहें तो मोटा मोटा सिर्फ तीन मेरे को डिफरेंस इसमें नज़र आए हैं। एक तो रेंज, एक एक्सेलरेशन और तीसरा प्राइस। सिर्फ ये तीन मोटे मोटे डिफरेंस इसमें बताए गए हैं। इसके अलावा कोई और अगर डिफरेंस इनका अगर होगा तो हमें शोरूम में जाकर के पता चलेगा या बाद में ही पता चलेगा। फिलहाल इन तीन के अलावा कोई और डिफरेंस इन दोनों प्रोडक्ट में नहीं बताया गया है। तो शुरू करते हैं इन दोनों प्रोडक्ट की टॉप स्पीड से। देखिए टॉप स्पीड की अगर बात करें तो 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये दोनों स्कूटर चल सकते हैं। ना तो ये बहुत ज़्यादा स्पीड है और ना ही ये बहुत कम स्पीड है। एक एवरेज स्पीड मैं इसको कहूँगा जो कि ठीक ठाक है, सिटी के हिसाब से ये बहुत अच्छी स्पीड मानी जा सकती है। इसके अलावा अगर चार्जिंग की बात करें दोस्तों तो चार्जिंग का समय देखिए इन्होंने ये नहीं बताया कि कितने घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी। इन्होंने बताया कि 1.2 किलोमीटर पर मिनट के हिसाब से ये चार्ज आपकी होगी, आपकी जो भी बैटरी होगी स्कूटी की, तो 1.2 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, पर मिनट के हिसाब से सॉरी। तो इसको अगर कैलकुलेट करें तो 66 मिनट्स में आपकी पूरी बैटरी चार्ज हो जाएगी। ये फास्ट चार्जिंग की मैं बात कर रहा हूँ। वहीं अगर आप रेंज की बात करें दोस्तों तो देखिए रेंज के लिए सब एक्साइटेड रहते हैं। तो vida v1 plus की रेंज आपको मिल जाती है, आईडीसी रेंज की मैं बात कर रहा हूँ, 143 किलोमीटर पर चार्ज, यानी कि 143 किलोमीटर पर चार्ज, और ये आईडीसी रेंज है। वहीं vida v1 pro की अगर बात करें तो 165 किलोमीटर पर चार्ज, ये भी आईडीसी रेंज है। अगर रियल रेंज की बात करें तो कंपनी ने तो नहीं बताया कि कितनी होने वाली है, मगर अगर हम आइडिया लगाएं तो देखिए इसका जो 143 किलोमीटर बताई है vida v1 plus की, इसकी रियल रेंज निकल के आ सकती है 110 से 120 किलोमीटर के आसपास। और वहीं 165 प्लस जो बताई गई है vida v1 pro की, तो इसकी रियल रेंज निकल के आ सकती है 140 से 150 किलोमीटर तक की। बात अगर एक्सेलरेशन की हो तो vida v1 plus 0 से 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड कैच कर लेगा 3.4 सेकंड्स में मात्र। और अगर vida v1 pro की बात हो तो 0 से 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड कैच कर लेगा 3.2 सेकंड्स में मात्र, जो कि ठीक ठाक है। दोनों ही स्कूटर्स में आपको तीन ड्राइव मोड्स देखने को मिलेंगे, इको, राइड एंड स्पोर्ट्स। इसके अलावा आपको एक कस्टम मोड भी देखने को मिलेगा जिसमें आपको 100 प्लस कॉम्बिनेशंस देखने को मिलेंगे, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के अलावा आपको इसमें 7 इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलेगी, साथ ही साथ आपको मिलेगा क्रूज कंट्रोल, कीलेस कंट्रोल भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा एंड टू वे थ्रोटल जो आपको रिवर्स एंड पार्किंग में हेल्प तो करेगा ही, साथ ही साथ पासिंग एक्सेलरेशन में बूस्ट मोड का काम भी करेगा। एसओएस अलर्ट, इसको आप इमरजेंसी केस में ही यूज करेंगे। अगर दोस्तों इसकी बैटरी की बात की जाए तो हमें अभी ये तो नहीं बताया गया है कि कितने किलोवाट आवर की ये बैटरी होने वाली है, मगर ये ज़रूर बताया गया कि एक रिमूवेबल बैटरी होगी, जैसा कि हम पहले से ही अंदाज़ा लगा रहे थे। और हाँ, ये स्वैपेबल बैटरी भी होने वाली है, बट अभी नहीं, ये फ्यूचर में मिलेगा, ये कंपनी ने नहीं बताया। लेकिन हीरो मोटोकॉर्प ने एक गोगोरो कंपनी के साथ करार किया हुआ है, तो स्वैपिंग नेटवर्क ये इंडिया में लाने वाले हैं, तो जाहिर है ये स्वैपेबल बैटरी भी होने वाली है। और कंपनी ने बैटरी एंड्योरेंस टेस्ट, जिसको आप क्रैश टेस्ट भी बोल सकते हैं, तो बहुत अच्छे से किया है। और इस स्कूटर की बैटरी ने 570 यानी कि 570 टेस्ट पास किए हैं। और एक खास बात इस बैटरी की ये भी है कि अगर ये चार्जिंग में लगी है और फुल चार्ज हो जाती है तो ऑटोमेटिकली इसकी चार्जिंग स्टॉप हो जाएगी, जो कि सेफ्टी के लिए एक बहुत अच्छा फीचर है। स्मार्टनेस की बात करें तो ये स्कूटर आपको मोबाइल कनेक्टिविटी के साथ मिल जाता है, जिसमें जियो फेंसिंग के साथ साथ आप बहुत सारे फीचर्स एंजॉय कर सकते हैं। वहीं अगर बूट स्पेस की बात करें तो ये तो कंपनी ने नहीं बताया कि कितने लीटर का बूट स्पेस आने वाला है, मगर ये ज़रूर बता दिया कि एक हेलमेट इसमें अच्छे से आ जाएगा। अगर दोस्तों इस प्रोडक्ट के रिलायबिलिटी की बात की जाए तो इस प्रोडक्ट को टेस्ट किया गया है 2 लाख किलोमीटर तक और 25,000 घंटे। तो आप समझ सकते हैं कि 2 लाख किलोमीटर कितना होता है, तो इतना ज़्यादा इसको टेस्ट किया गया है। और अगर आप सोचते हैं कि एक इलेक्ट्रिक स्कूटर को लगातार कितने घंटे चलाया जा सकता है ताकि उसमें कोई किसी तरह की दिक्कत परेशानी ना हो, तो कंपनी ने लगातार 72 आवर्स यानी कि 72 घंटे तक एक स्कूटर को चला करके टेस्ट किया है। और इस स्कूटर को टेस्ट किया गया है tough terrains and temperature wise. देखिए, कंपनी ने आज तीन चीज़ें लॉन्च की है। एक तो vida v1 scooter, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। इसके अलावा कंपनी ने लॉन्च किया है vida प्लेटफॉर्म, जिसमें है ओनरशिप प्लस यूजरशिप। इसमें आप डिस्कवर कर पाएंगे चार्जिंग स्टेशंस, आप व्हीकल के बारे में सीख सकते हैं, आप टेस्ट राइड बुक कर सकते हैं, आप इसके थ्रू स्कूटर परचेज कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, आपको इसमें डिलीवरी अपडेट मिल जाएगा और भी कुछ सर्विसेज आपको इसमें मिल जाएंगी। और जो तीसरी चीज़ है वो है vida सर्विस। देखिए दोस्तों, आजकल हमें बहुत सारी कंपनियां रोड साइड असिस्टेंस provide कराती है, यानी कि आरएसए provide कराती है, मगर ये कंपनी हमें रिपेयर ऑन साइट यानी कि आरओएस provide कराने वाली है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। यानी कि कहीं भी अगर आपका स्कूटर ख़राब हो जाता है तो कंपनी का एक पर्सन आकर के वहीं पे उसको ठीक करेगा। बाई चांस अगर वो ठीक नहीं हो पाता है, उसमें कोई मेजर प्रॉब्लम है, तब जाकर के उसको सर्विस सेंटर लेकर के जाएगा। vida सर्विस के अंडर ही सर्विस सेंटर्स भी आ जाएंगे एंड चार्जिंग स्टेशंस भी आ जाएंगे, जो कि आप अपने मोबाइल पर लोकेट कर सकते हैं। vida कंपनी आपको vida क्लाउड की एक ऐसी सुविधा देती है जिसके थ्रू आप रियल टाइम कनेक्टिविटी देख पाते हैं, आप कंपनी के साथ कनेक्ट हो पाते हैं, आप सर्विस सेंटर के साथ कनेक्ट हो पाते हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाती है। सेंटर्स एंड स्टोर्स की बात करें तो vida अपने एक्सपीरियंस सेंटर्स स्टार्ट करने वाली है अलग-अलग सिटीज़ में। इसके अलावा आपको पॉपअप स्टोर्स भी मिल जाएंगे मॉल्स में और एक पोर्ट्स जो कि आपको डीलरशिप में मिलेगा, जहां आप प्रोडक्ट को देख सकते हैं, कस्टमाइज वगैरह करा सकते हैं अपने प्रोडक्ट को। अब आ जाते हैं प्राइस एंड ईएमआई पर। अगर vida v1 plus की बात की जाए तो ये स्कूटर आपको मिलने वाला है एक लाख पैंतालीस हजार रुपये में, जो कि इसका एक्स शोरूम प्राइस है। वहीं अगर vida v1 pro की बात करें तो ये आपको मिलने वाला है एक लाख उनसठ हजार रुपये में, ये भी एक्स शोरूम प्राइस है। अगर प्राइस की बात करूं दोस्तों तो मुझे थोड़ा ज़्यादा प्राइस ये लगा है, बट वहीं अगर बैटरी सेफ्टी की बात करें, टेस्टिंग की बात करें तो उस हिसाब से मेरे को ठीक लगता है। एक अच्छा प्रोडक्ट बनाया है और हीरो रिलायबल प्रोडक्ट हमेशा से बनाता रहा है और कंपनी एक सस्ता प्रोडक्ट बना करके, एक वाहियत प्रोडक्ट बना करके अपनी कंपनी की रिलायबिलिटी को ख़राब नहीं कर सकती और नाम को ख़राब नहीं करना चाहती, तो इसलिए इन्होंने एक अच्छा प्रोडक्ट बनाने की कोशिश की है। और अच्छा प्रोडक्ट बनेगा तो जाहिर सी बात है उसका प्राइस भी हाई होगा। लोग आइडिया लगा रहे थे कि एक लाख के आसपास का ये स्कूटर लॉन्च करने वाले हैं, बट वो आइडिया <laughs> बेकार रहा। अब जो रियल प्राइस है इसका वो मैंने आपको बता दिया है। इसमें सब्सिडी इंक्लूड नहीं है, सब्सिडी अलग से होगी। ये एक एक्स शोरूम प्राइस है सिर्फ, सब्सिडी स्टेट वाइज जो भी होगी आप अपने हिसाब से काउंट कर लीजिएगा, कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। ईएमआई पर अगर आऊँ तो कंपनी का कहना है कि 1.5 टू 2% यानी कि डेढ़ से दो प्रतिशत तक का इंटरेस्ट रेट लगेगा परचेज पे, जो कि इस सेगमेंट में सबसे कम होने वाला है। वहीं आपको कंपनी एक बहुत अच्छी सुविधा देने वाली है। पर्सनली मेरे को ये बहुत अच्छा लगा, यानी कि बाई बैक एश्योरेंस।
कंपनी आपसे अपना प्रोडक्ट खरीद सकती है वापस अगर आप बेचना चाहते हैं तो, और उसकी वैल्यू आपको कंपनी देगी 70% तक। जितने में आपने खरीदा था उसका 70% तक आपको कंपनी रिटर्न कर सकती है जब आप बेचेंगे उसे कंपनी को वापस। अगर आपने 16 से 18 महीने तक स्कूटर चला लिया है तब जाकर के आपको 70% तक की वैल्यू मिल जाएगी आराम से। बुकिंग्स एंड डिलीवरी की अगर बात करें तो बुकिंग स्टार्ट होने वाली है इसी महीने की 10 तारीख से, यानी कि 10 अक्टूबर से चौबीस सौ निन्यानवे रुपये दे करके आप इस स्कूटर की बुकिंग कर सकते हैं। और इसकी डिलीवरी की अगर बात करें तो ये फेज वाइज होगी। फर्स्ट फेज में बेंगलुरु, दिल्ली एंड जयपुर में डिलीवरी स्टार्ट होगी, जो कि इसी साल दिसंबर के सेकंड वीक से स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने इस स्कूटर के बारे में सब कुछ बता दिया है। आपको क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा इस स्कूटर के बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना और DramaPur को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।